दोस्तों, आज 12 नवंबर 2022 को Brightcom Group ने अपने क्वार्टर टू के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया है। ये इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट और यहाँ सारे फिगर लैक्स में बताए गए हैं। मैं आपको फिगर्स को करोड़ में कन्वर्ट कर बताऊंगा और मैं आपको कंसोलिडेटेड रिजल्ट के बारे में बताऊंगा। Q2 में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस एक हज़ार छः सौ तिरासी करोड़ है, जो Q1 में ये एक हज़ार चार सौ इक्यासी करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये एक हज़ार एक सौ चार करोड़ था। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बावन परसेंट की बढ़त हुई है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी ये चौदह परसेंट बढ़ा है। तो रेवेन्यू में ईयर ऑन ईयर और सिक्वेंशियल दोनों ही बेसिस पर अच्छा खासा ग्रोथ हुआ है। Q2 में टोटल इनकम एक हज़ार छः सौ अस्सी करोड़ है, जो Q1 में ये एक हज़ार चार सौ सतहत्तर करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये एक हज़ार एक सौ चार करोड़ था। Total income year on year basis पर बावन परसेंट बढ़ा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें चौदह परसेंट की बढ़त है। Q2 में प्रॉफिट बिफोर टैक्स चार सौ पैंतालीस करोड़ है, जो Q1 में ये तीन सौ सतासी करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये दो सौ नब्बे करोड़ के आसपास था। तो profit before tax year on year basis पर तिरपन परसेंट बढ़ा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी इसमें पंद्रह परसेंट की बढ़त है। Q2 में नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स तीन सौ बीस करोड़ अड़सठ लाख है, जो Q1 में ये दो सौ सत्तर करोड़ तेईस लाख था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये दो सौ बारह करोड़ चौदह लाख था। तो पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इक्यावन परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी ये लगभग सोलह परसेंट बढ़ा है। तो पैट में भी ईयर ऑन ईयर और सिक्वेंशियल दोनों बेसिस पर अच्छी खासी बढ़त दिख रही है। Q2 में ईपीएस एक रुपये उनसठ पैसे है, जो Q1 में एक रुपये सैंतीस पैसे था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये दो रुपये चार पैसे था। ईपीएस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बाईस परसेंट की कमी दिख रही है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें सोलह परसेंट की बढ़त है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इतनी कमी इसलिए हुई है क्योंकि कंपनी ने इक्विटी शेयर्स इशू किए हैं। Q2 में कंसोलिडेटेड एबिटा लगभग पाँच सौ दस करोड़ है, जो Q1 में ये चार सौ छप्पन करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये तीन सौ उनचास करोड़ था। तो EBITDA year on year basis पर लगभग छियालीस परसेंट बढ़ा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें लगभग बारह परसेंट की बढ़त है। और अगर हम लोग इस एबिटा के मार्जिन को देखें तो क्वार्टर टू में ये तीस परसेंट के आसपास है, जो क्वार्टर वन में ये इकतीस परसेंट के आसपास था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर टू में ये बत्तीस परसेंट के आसपास था। तो मार्जिन में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर थोड़ी कमी जरूर हुई है। इस कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी मतलब आरओई एनुअलाइज्ड बेसिस पर twenty point seven four percent है और इस कंपनी का ऑपरेटिंग फ्री कैश फ्लो लगभग दो सौ सोलह करोड़ के आसपास है। और दोस्तों, ये जो रिटर्न ऑन इक्विटी है ये अनलेवरेज्ड रिटर्न ऑन इक्विटी है।
तो दोस्तों, हम लोगों ने देख लिया इस कंपनी के revenue from operation, EBITDA, PAT, EPS, इन सभी में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बढ़त हुई है। लेकिन इस कंपनी के एबिटा के मार्जिन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर एक परसेंट के आसपास की कमी दिख रही है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये ऑलमोस्ट स्टेबल ही है। तो दोस्तों, मुझे इस कंपनी का रिजल्ट अच्छा लग रहा है। इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।